हेलो एवरिवन वेलकाम अगेनी लर्ण वेट दितिमन देखे बचों आज हम करने जा रहे हैं क्लास 7 का चेप्टर नुबर 3 जिसका टॉपिक है जल और बिना देरी के चलिए स्टार्ट करते हैं कोटा सहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है तो किस नदी के किनारे बसा हुआ है चंबल के किनारे बसा हुआ है इसी तरह आपका राइस्थान का टॉप है वो किस के किनारे है बनास नदी के किनारे है उदैपूर है वो किस नदी के किनारे है वो आयड नदी के किनारे बसा किस के किनारे बनास के किनारे उदाइपूर आयड के किनारे और आपका जो कोटा है वो संबल के किनारे बसा हुआ है नेक्स देखिए दिल्ली सहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है देखिए जो बड़े सहर होते हैं जो महानगर होते हैं वो सामाने तोर पर या तो किसी नदी क किनारे या किसी महासागर के किनारे या फिर जील के आसपास विक्सित होते हैं क्यों क्योंकि जल्स रौतों के आसपास ही जो मानव बसती है वो अच्छे से पनपाती है तो चलिए देखते हैं दिल्ली सहर किसके किनारे बसा हुआ है यमना के किनारे और भी जो सहर है जैसे इं लंड़न बहुत फेमस है जो वर्ड फेमस है वो कहांपे है्थ वो थेमस नदी के किनारे बसा हुआ है और इग्लेंड की जो थेमस नदी है उसके किनारे रोम बसा हुआ है और फ्रांस की जो सीन नदी है उसके किनारे क्या बसा हुआ है पैरिस बसा हुआ है तो इस चीज को आप याद रखेंगे नेक कोश्चन देखिए चेन नहीं किस महासागर के तट पर बसा हुआ है तो हम सभी जानते हैं किस महासागर पर तट पर है हि है कि और भी जो साहर हैं जैसे मुंबई है वह हिंद महासागर की अड़ पर चेनहीं हम देख चुके हैं हिंद महासागर के तट पर है न्यूइयॉर्क HOW का पि अट्ल appeal छोपल कोहते है अटलांटिक महासागर के तर ट पर Γण की अब प्रसंथ महासागर केते हैं ये भी SINGHAPUR से हैं, ना, तो इन चीजों को आप बिलकुल निशित रूप से याद रखेंगे, चलिए, NEC question देखते हैं, पुषकर किस झील के किनारे बसा हुआ है, देंखे, ये भी एक जल शॉत है, अच्छा, और पुषकर किस झील के किनारे है, पुषकर झील ही है, ना, च सिकागो, कहां है, मिसीगन, मिसीगन, डुलूत, सुपीरियर के किनारे, है न, और बफैलो, इरी के किनारे, इस सुपीरियर जील को याद है, कौन सी है यह, यह आपकी ताजे पानी की सबसे बड़ी जील है, है न, चलिए, नएक कुशन देखी, पृत्री पर मौजूद जल का कितना पृतिशत भाग पीने योगे है, तो कितने पी योगे है, 2.5%, 2.5 पृतिशत जो जल है, वो पीने योगे है, और उसमें भी, सबसे बड़ी समस्या यह है, कि उसमें जो अधिकान से जो भाग है, वो रुवों पर और प्रवतों पर कम जल हमारे पास अविलेबल होता है, और हमारे पास शौथ क्या है, नदियां है, जीले है, बान, तालाब, कुए, एनिकट, ये चीज़ें क्या हैं, ये हमारे लिए सोर्स का काम करते हैं, नेक कोशिन देखिए, विश्व की सबसे खारे पानी की जील कौन से है, विश्व क सबसे खारे पानी की जील है, म्रत सागर है, वो भी खारे पानी है, हमारी राजस्थान की सामर जील है, वो भी खारे पानी की जील है, और खारे पानी का मतलब क्या है, जिसको हम कठोर जल भी कहते हैं, क्या कहते हैं, कठोर जल भी जिसको कहा जाता है, वो ही तो खारे पानी है चलिए क्पेंट के खालपन का करण क्या होता है के सोडियंक क्लॉराइड है केल्षियम coração है और और लवन जो साल्ट ये क्षारेपन का सेकहवटिय दक्षिन राईस्थान भाग युगत-जल बहुत ज्यादा मत्रम में मिलता है वहाँ का जल पर दुसक्ति इस्थिति में है तो वहां पर क्यों पिने योगे क्यों नहीं माना जाता है क्या होता है इस से हड्यों से सम्मंदित रोगी पनपते हैं इस वजे से जल व्रशा जल, भूमी के अंदर प्रवेज कर नीचे के कठोर चटानों के कि तरफ बढ़ते हैं तो यह जो ना кино नहीं होता है इतना भावा श Ona में होता है और यह क täll स्बदने एसी टर्त मिलने पर जल पेने यूग्डे नहीं रहता क्या कहलाता है प्रकरती प्रदत सुद्धस्द जल्म एवांचिन ट्णक मिलने पर मौष मिलने पर जल पीने युग्गे नहीं है ता मतलब जब कोई सुद्ध जल है उसमें कोई एवांचित है तो मिल जाते हैं तो क्या होता है जो पीने युग्गे नहीं होता है तो क्या होता है पर दूसर जल होता है और आपको पता है यह जल प्रदूशन होता किसलिए हम जो यतनी ज़्यादा पॉपलेशन उतना ज़्यादा जल का यूज है न तो अगर प्राफर तरीके से हम लोगों ने इसके उपर ध्यान नहीं दिया तो बहुत समिश्याएं हुन जानी वाली हैं चलिए ना कुश्चन देखते हैं जल प्रिदूशन निवारण येवं नियंत्रन कानून कब बना ये क्या है जल प्रिदूशन निवारण के लिए जो कानून भारत सरकार ने बनाया था उनिस सो चहेतर में चीक है ये कब बना था उनिस सो चहेतर में दूसरा देखिए परियावरण संरक्षण कानून कब बना पर्यावराण संडुक्छंड कानून कब बनाए गया, यह 1986 में बनाए गया था, चलिए, नेक कोशन देखिए, गंगा नदी को साफ करने के लिए चलाई गई भारत सरकार यूजना ओंर की क्या नाम है, देखिए बहुत ज Uh ज्यादा नि quarterly नी और और यह कौन-कौन से हैं गंगा एक्षन प्लान है और नमामी यह दोनों प्लान गंगा नदी को साफ गरने के लिए चलाए गए भारसरकार के दारा जल्दी वर्स में किस दिन नाया जाता है यह कोश्चन तो मुझे कहना ही नहीं चाहिए कि इसकी इंपॉर्टाइंस आप सभी भी लोग जानता है ये पितनी बार repeat हो आ पता नहीं बहुत ज्यादा बार repeat हो चुगा है तो इसको निषीत रुप साम याद रखेगा 22 Mars को जो है आपका जल दिवस जो है मनाया जाता है वर्स में एक बार जो है 22 Mars को जल दिवस मनाया जाता है नेक कोशन देखिये रूफ टॉप जल संग्रहन विदी और बून्द बून्द सिचाई तक ने किसके संब्रक्षण से संबंदित है। वैसे तो उसके नाम से हमें दिखाई दे रहा है कि जल संब्रक्षण से संबंदित है। da rooftop जल संग्राइड विदी क्या होती है जब बडल्श ही पाणी आता है या पानी हाता है तो प्रक japanese payroll को चान होता है पर यह सबंस्ली him खोड़ा हम ससे की जाती है क्या गजाती है तो क्या थो से निकलती है है तो उसे बहुत कम पाणी का यूज़ होता है और बहुत सारा पानी बसता है, तो ये जल सन्रेक्षन की विदिया है, चलिए, नैक कोशन देखे, सब्भेता को किस प्रकार परिभासित किया जा सकता है, सब्भेता को किस प्रकार परिभासित किया जा सकता है, तो सब्भेता को हम परिभासित करते हैं, लोगों की इस्थाई बनावट है उनकी संस्क्रति लोगों की जो इस्थाई बनावट है और उनकी संस्क्रति है ये क्या कहलाईगी ये सब्भेता कहलादी और हमें अक्सर जो सब्भेताओं की अबसेस मिला करते हैं तो लोगों की जो इस्थाई बनावट उनकी संस्कति क्या कहलाती है सभेता कहलाती है नाक क्यूशन देखी जलवास्प का कितना भाग समुद्र से प्राप्त होता है जलवास्प का कितना भाग समुद्र से प्राप्त होता है तो जलवास्प का 80% भाग जो है समुद्र से प्राप्त होता है और इसको एक चीज से और तो इसके संगनन हो जाएगा, और बादल में बदल जाएगा, और पवनों के द्वारे इस्थल में जाके इनहाँ वर्सा कर दिता है, फिर वहां से वह जल बहते हुए, वापिस से महसागर में, तो यह वाटर साइकल है, यह जल चक्र है, जो घूमता रहता है, और इसकी से हमे कारक है, जो सुद्द जल प्राप्ति का वो है, यह जो वाटर साइकल है, यह एक मातर कारण है, जिससे हमें सुद्द जल मिल पाता है, जाले, नेक कुशन देखे, वास्पी करण वे वास्पोस्ट सर्जन में क्या अंतर है? यह एंपर्टैंस रखता है, यह सब्द बहुत सकते हैं क्योंकि कई बार ये confusion की वजह से हम गलत टिक कर बैठते हैं अंसर्स पे तो इसको अच्छे से देख लिए वास्पी करण वास्पोस सर्जन में क्या अंतर है तो देखिए वास्पी करण तो क्या है ताप पान से जो जलका वास्प में परिवर्टान होता है वह सामने तौर पंढकर किस के लिए यूजप के लाता है वानस्पती द्वार वास्प ओस तर दिया उगराता है इसे कहा जाता है संपान कि से कहा जाता है है तो संगनन हम कहते हैं वायू मंडल में जलवास्फ का पुने जलवास्फ के रूप में परिवर्थ हो जाता है वो थोड़ी सी बड़ी बूनों में परिवर्थ हो जाती है जिसको हम ओस कह सकते हैं तुसार कह देते हैं कुहरा बादल इन रूपों में वो परिवर्थन हो जाता तो यह क्या कह लाएगा है, यह संग्रनन कहलाता है, the next question देखें, blue gold या gold of future किसे कहा जाता है, ब्लुप गोल्ड या gold of future किसे कहा जाता है, तो किसे कहा जाएगा भचों, जलको कहा जाता है, जल को क्या कहा जाता है blue gold या gold of future तो इसी के साथ इतने ही facts इसमें आपके निकले हैं इसमें जो सबसे importance जो है वो यह है कि कौन सा सहर किस नदी के किनारे बसा हुआ यह question काफी importance रखता है तो उसके लिए मैंने आपको starting में बताया भी है तो याद रखेगा और मिलते हैं अगले chapter में तब तक के लिए thank you